गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी कॉर्नर में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं रिचा संविधान की एक क्लास लाई हूँ जिसमें आज हम प्रधानमंत्री के बारे में जानेंगे। इससे पहले के वीडियो में हमने संसद को पूरा देखा था, उपराष्ट्रपति को देखा था और आज हम प्रधानमंत्री को देखेंगे। तो दोस्तों, प्रधानमंत्री अर्थात Prime minister, इसके बारे में हम वो हर पॉइंट देखेंगे जो हमारे एग्ज़ाम के लिए बेहद ही इम्पोर्टेंट होगा। तो वीडियो को में अंत तक बने रहिएगा। हम अपने आज के इस टॉपिक को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला है कि संसदीय व्यवस्था में वास्तविक शक्तियाँ जो मंत्रिपरिषद के पास होती हैं, जिसका प्रधान प्रधानमंत्री ही होता है। अर्थात जब भी आपको मंत्रिपरिषद की वास्तविक शक्तियों की बात की जाए कि मंत्रिपरिषद की वास्तविक शक्तियाँ होती किसके पास हैं, तो ये दोस्तों प्रधानमंत्री में ही निहित होती हैं, अर्थात प्रधानमंत्री के ही पास होती है। तो सबसे पहला क्वेश्चन तो यहीं से बन जाता है कि मंत्रिपरिषद की वास्तविक शक्तियाँ किसमें होती हैं, तो मंत्रिपरिषद की वास्तविक शक्तियाँ प्रधानमंत्री में निहित होती हैं। फिर अनुच्छेद चौहत्तर क्या कहता है ये देख लेते हैं कि राष्ट्रपति की सहायता के लिए एक मंत्रिपरिषद का गठन होगा। तो मंत्रिपरिषद का गठन होगा राष्ट्रपति की सहायता के लिए, ऐसा अनुच्छेद चौहत्तर में वर्णित है। फिर अनुच्छेद पचहत्तर में कहा गया है प्रधानमंत्री के पद के बारे में, अनुच्छेद पचहत्तर में व्यवस्था की गई है। अब दोस्तों देखते हैं प्रधानमंत्री की नियुक्ति के संबंधित पॉइंट्स। तो हम प्रधानमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा होती है, अगर कभी ये क्वेश्चन पूछता है तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा होती है। जबकि हमने राष्ट्रपति में बात किया था कि राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है, तो सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश, और राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसे देता है, तो उपराष्ट्रपति को देता है। और उपराष्ट्रपति के बारे में थोड़ा सा याद कर लेते हैं। तो उपराष्ट्रपति में हमने पढ़ा था कि उपराष्ट्रपति की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है और उपराष्ट्रपति अपना जो त्याग पत्र है वो भी राष्ट्रपति को ही देता है। तो अब आते हैं प्रधानमंत्री पे। प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा होती है और प्रधानमंत्री अपना त्याग पत्र भी राष्ट्रपति को ही देता है, तो यहाँ भी कॉमन ही है। फिर आगे देखते हैं, लोकसभा में बहुमत दल का नेता ही प्रधानमंत्री के रूप में राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त होता है। अर्थात लोकसभा में जो बहुमत दल का नेता होता है वही कौन होता है, प्रधानमंत्री के रूप में राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त होता है। फिर नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री लोकसभा या राज्यसभा दोनों में से किसी एक का सदस्य हो सकता है। प्रधानमंत्री या तो लोकसभा का सदस्य होगा या तो राज्यसभा का सदस्य होगा। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, इंदिरा गांधी मनमोहन सिंह ऐसे प्रधानमंत्री थे जो राज्यसभा के माध्यम से प्रधानमंत्री बने थे। अर्थात दोस्तों प्रधानमंत्री जो है वो लोकसभा से भी बन सकते हैं और राज्यसभा से भी। तो इंदिरा गांधी और मनमोहन सिंह जो है वो राज्यसभा से के माध्यम से प्रधानमंत्री बने थे, जबकि वर्तमान में हमारे प्रधानमंत्री जो मोदी जी हैं वो लोकसभा के माध्यम से प्रधानमंत्री बने हैं। फिर नेक्स्ट है हमारा, कोई भी व्यक्ति अगर लोकसभा या राज्यसभा का सदस्य नहीं है और वह प्रधानमंत्री के पद पर है, तब उसे छः माह का समय दिया जाता है लोकसभा या राज्यसभा की सदस्यता लेने के लिए। अर्थात कहने का मतलब ये है कि अगर कोई व्यक्ति प्रधानमंत्री के पद पर है लेकिन उसके पास लोकसभा या राज्यसभा में से किसी भी एक का सदस्यता नहीं है उसके पास, तो उसको न्यूनतम अधिकतम जो है छः माह का वक्त दिया जाता है वहाँ की सदस्यता लेने के लिए। अब बात करते हैं प्रधानमंत्री की आयु की। तो दोस्तों, प्रधानमंत्री की न्यूनतम आयु यहाँ पूछता है 25 वर्ष। अब ये न्यूनतम क्यों लिखा है, तो आपको बताया है कि प्रधानमंत्री लोकसभा से भी नियुक्त होता है और राज्यसभा से भी। तो हम राज्यसभा वाले वीडियो में हमने बताया था कि राज्यसभा की अधिकतम आयु जो है वो 30 वर्ष होती है सदस्य बनने के लिए, और लोकसभा की अधिकतम आयु 25 वर्ष होती है। तो इन दोनों का जो एवरेज निकला वो 25 वर्ष निकला। तो न्यूनतम आयु की बात की जाए तो 25 वर्ष होती है, जबकि अधिकतम की बात की जाए तो राज्यसभा वाला ले लेंगे। आ, इसकी कोई सीमा नहीं है अधिकतम आयु की, बस आपको न्यूनतम आयु ही यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि प्रधानमंत्री की न्यूनतम आयु क्या होती है बनने के लिए, तो 25 वर्ष होती है। और अधिकतम बार बनने की सीमा कोई भी सीमा नहीं है, प्रधानमंत्री कोई भी व्यक्ति कितनी भी बार बन सकता है, इसका कोई प्रावधान नहीं है। फिर हमारा शपथ की बात करते हैं कि प्रधानमंत्री को शपथ कौन दिलाता है दोस्तों, तो प्रधानमंत्री को पद एवं गोपनीयता संबंधित शपथ राष्ट्रपति दिलाते हैं, अर्थात प्रधानमंत्री को राष्ट्रपति शपथ दिलाते हैं। और नियुक्ति भी राष्ट्रपति द्वारा की जाती है और त्यागपत्र भी ये राष्ट्रपति को देते हैं। फिर आगे बढ़ते हैं, कार्यकाल की बात करते हैं तो कार्यकाल पाँच वर्ष या राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अर्थात इच्छा अनुसार पद पर बने रहते हैं। तो पाँच वर्ष इनका कार्यकाल होता है प्रधानमंत्री का, ये आप ध्यान रखिएगा। अब इसके बाद ये त्यागपत्र का हमने बता ही दिया कि प्रधानमंत्री अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को देते हैं। फिर आगे बढ़ते हैं दोस्तों और वेतन की देख लेते हैं। तो अलग से कोई भी वेतन का प्रावधान प्रधानमंत्री के लिए नहीं है, अर्थात जो सभी सांसदों का वेतन होता है वही प्रधानमंत्री का भी वेतन भत्ता होता है। वेतन होता है वही भत्ता उन सांसदों से इन्हें थोड़ा सा ज़्यादा दिया जाता है, बाकी इनके वेतन की अलग से कोई व्यवस्था नहीं है। फिर नेक्स्ट पॉइंट क्या कहता है कि संसद द्वारा सांसद का वेतन जो है वो तय किया जाता है। तो ये तो वेतन से संबंधित कुछ पॉइंट थे। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं और प्रधानमंत्री की शक्तियों को जान लेते हैं कि प्रधानमंत्री को कौन-कौन सी शक्तियाँ हमारे संविधान में दी गई हैं। तो दोस्तों प्रधानमंत्री की सबसे पहली शक्ति, राष्ट्रपति की सारी शक्तियाँ जो भी हैं वो इनडायरेक्ट रूप से उसका निर्वहन प्रधानमंत्री ही करता है, क्योंकि प्रधानमंत्री को राष्ट्रपति के सलाह के लिए रखा जाता है।
तो जितनी भी शक्तियाँ राष्ट्रपति को प्राप्त है, वो सभी में आंशिक रूप से कहा जाए तो प्रधानमंत्री शामिल होता है। तो सबसे पहले मंत्रिपरिषद के रूप में इसे क्या क्या शक्तियाँ मिली हैं, ये देख लेते हैं। तो मंत्रिपरिषद के की बैठक बुलाना, बैठक की अध्यक्षता भी प्रधानमंत्री ही करते हैं। प्रधानमंत्री क्या करते हैं दोस्तों, ये मंत्रिपरिषद की बैठक बुला सकते हैं और बैठक की अध्यक्षता भी प्रधानमंत्री ही करते हैं। फिर आगे देखते हैं दोस्तों क्या है शक्तियाँ कि मंत्रियों के माध्यम से जो विकास कार्य होता है वह प्रधानमंत्री ही करता है या राष्ट्रपति को वो उसके बारे में बताता है। फिर अब राष्ट्रपति के संबंध में प्रधानमंत्री को क्या क्या शक्तियाँ मिली हैं ये देख लेते हैं। तो राष्ट्रपति के संबंध में राष्ट्रपति को सलाह देना, नियुक्ति संबंधित जो भी सलाह होता है वो राष्ट्रपति को प्रधानमंत्री ही देता है। योजनाओं और विकास संबंधित कार्यों के बारे में भी राष्ट्रपति को सूचना प्रधानमंत्री ही देता है। तो अर्थात राष्ट्रपति में जो जो भी शक्तियाँ निहित हैं, उनको आंशिक रूप से उसका संचालन प्रधानमंत्री द्वारा ही किया जाता है। प्रधानमंत्री राय मशवरा देता है राष्ट्रपति को, तब राष्ट्रपति उस पर कार्य करता है। फिर संसद के संबंध में प्रधानमंत्री को कौन कौन सी शक्तियाँ प्राप्त हैं, ये देख लेते हैं दोस्तों। तो प्रधानमंत्री संपूर्ण मंत्रिपरिषद का हेड होता है, आपको ये बात पता होगी और बेहद ही इंपॉर्टेंट है, ना पता हो तो इसे रट लीजिए कि प्रधानमंत्री संपूर्ण मंत्रिपरिषद का हेड होता है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, संपूर्ण मंत्रिपरिषद मिलकर लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं। लोकसभा के विघटन संबंधित सूचना या परामर्श प्रधानमंत्री राष्ट्रपति को संसद के अंदर सरकार राष्ट्रपति को देता है। अर्थात लोकसभा का जो विघटन संबंधित सूचना या परामर्श जो भी होता है, उसका जो भी परामर्श देना है वो प्रधानमंत्री के द्वारा ही राष्ट्रपति को दिया जाता है। फिर संसद के अंदर सरकार का मुखिया भी प्रधानमंत्री ही होता है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं जनता के सवालों का जवाब संसद में प्रधानमंत्री द्वारा ही दिया जाता है। तो ये तो था संसद के संबंध में प्रधानमंत्री में जो शक्तियाँ नहीं थी, अर्थात उसे जो शक्तियाँ दी गई हैं। अब प्रधानमंत्री की कुछ अन्य शक्तियाँ भी हैं, जैसे कि नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होता है, तो प्रधानमंत्री ही होता है। बेहद ही इंपॉर्टेंट ये पॉइंट है, यहाँ से क्वेश्चन बनता ही बनता है कि नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है, तो वो हमारे प्रधानमंत्री होते हैं। अंतर्राज्यीय परिषद के अध्यक्ष भी प्रधानमंत्री ही होते हैं। अब ये जो लास्ट में पॉइंट होता है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, इसे आप रट लिया करिए। सबसे लंबा कार्यकाल प्रधान, सबसे लंबा कार्यकाल के रूप में कौन से प्रधानमंत्री थे जिनका सबसे लंबा कार्यकाल था दोस्तों, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। ये 1950 से 1964 तक प्रधानमंत्री के रूप में कार्यरत थे। तो सबसे लंबे कार्यकाल की बात की जाए तो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। पहली महिला प्रधानमंत्री की बात की जाए तो इंदिरा गांधी थी, ये 1966 से 1967 तक कार्यरत थी।
फिर नेक्स्ट पॉइंट है, पहले गैर कांग्रेसी सरकार के रूप में प्रधानमंत्री कौन नियुक्त थे? तो पहले गैर कांग्रेसी सरकार के रूप में प्रधानमंत्री बनने वाले मोरारजी देसाई थे। नेक्स्ट पॉइंट है, तीन प्रधानमंत्रियों की मृत्यु उनके कार्यकाल के दौरान हुई तो वो कौन कौन से थे? तो वो थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री तथा इंदिरा गांधी थी। इनकी मृत्यु इनके कार्यकाल के दौरान ही हो गई थी। फिर नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, प्रधानमंत्री जो कभी लोकसभा में नहीं आए थे तो ये चौधरी चरण सिंह थे। नेक्स्ट पॉइंट है, विश्वास मत प्राप्त करने में असफल होने वाले प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? तो दोस्तों विश्वास मत प्राप्त करने में असफल होने वाले प्रथम प्रधानमंत्री विश्वनाथ प्रताप थे। देखिए विश्व से विश्वास मत, तो अब जब भी विश्वास मत आए तो विश्व से विश्व को जोड़ दीजिएगा, हमारा आंसर निकल आएगा। तो विश्वास मत प्राप्त करने में असफल होने वाले प्रथम प्रधानमंत्री विश्वनाथ प्रताप थे। नेक्स्ट पॉइंट है, सबसे अधिक उम्र के प्रधानमंत्री कौन बने दोस्तों? तो सबसे अधिक उम्र के प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई थे, जबकि सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री राजीव गांधी थे। तो दोस्तों ये जो लास्ट के चार पांच पॉइंट है, यहाँ से तो ऐसे ही सेम क्वेश्चन बन जाता है और आपको ये रट लेना है। तो यहाँ से तो क्वेश्चन फिक्स ही रहता है, बाकी जितने भी पॉइंट प्रधानमंत्री से रिलेटेड बन बताया आपके एग्जाम में इससे बाहर प्रधानमंत्री टॉपिक से कुछ नहीं आना है, तो एक दो बार वीडियो देखेंगे तो खुद ही सारी चीज़ें क्लियर हो जानी है। दोस्तों आप ऐसे ये सारे क्वेश्चन बनाया करिए, ऑप्शनल बनाया करिए, खुद से क्वेश्चन बनाएंगे तो वो आपके माइंड में हमेशा रहेगा कि कितने क्वेश्चन कैसे बन सकते हैं और उसका आंसर क्या रहता है। वीडियो कैसा लगा दोस्तों, अपनी राय और सलाह हमें ज़रूर दिया करिए और वीडियो पसंद आया करे तो लाइक और शेयर भी किया करिए। अपने नेक्स्ट वीडियो में हम फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।